28 अक्टूबर को हैं, साल का अंतिम चंद्र ग्रहन महिलाएं भूल से भी न करें, ये काम साल का आखिरी चंद्र ग्रहन शरत पूर्णिमा पर लगने जा रहा है ये आंशिक चंद्र ग्रहन भारत में भी दिखेगा ऐसे में सूतक काल ग्रहन का समय जान लें और इन नियमों में कोता ही न बरतें हिंदू धर्म में ग्रहन को बहुत अशुब माना गया है 28 अक्टूबर 2023 को शरत पूर्णिमा पर फिर चंद्र ग्रहन लगने वाला है ये साल का आखिरी चंद्र ग्रहन होगा जो खंडग्रास रूप में भारत में भी दिखाई देगा शास्त्रों के अनुसार जहां चंद्र ग्रहन दार्शनिय होता है वहां सूतक काल भी मान्य होता है सूतक काल से ग्रहन खत्म होने तक सभी धार्मिक कार्य, सामाजिक कार्य करने की मना ही होती है चंद्र ग्रहन के दौरान खासकर गर्भवती स्त्रियों को नियमों का पालन करना चाहिए क्योंकि इससे बच्चे की सेहत पर असर पड़ सकता है आईए जाने साल का आखिरी चंद्र ग्रहन कब शुरू होगा और कब समाप्थ होगा, सूतक काल का समय और गर्भवती स्त्रियां क्या करें, क्या नहीं लेकिन उससे पहले अगर आप भी भगवान श्री राम से प्यार करते हैं, तो इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर ले और कॉमेंट बॉक्स में जै श्री राम ज़रूर लिखें आईए क्यों-क्यों लगता है चंद्र ग्रहन? विज्ञान के अनुसार जब सूर्य, प्रित्वी और चंद्र एक सीधी लाइन में आ जाते हैं और चंद्र पर प्रित्वी की छाया पढ़ने लगती है, तो चंद्र ग्रहन होता है आमतोर पर चंद्र ग्रहन पूर्णिमा के दिन ही लगता है वही धार्मिका मान्यता अनुसार जब राहु चंद्र को ग्रस्ता है, तो ग्रहन लगता है खंडग्रास चंद्र ग्रहन क्या होता है? चंद्र ग्रहन तीन तरह के होते हैं पूर्ण चंद्र ग्रहन, आंशिक और उपच्छाया खंडग्रास चंद्र ग्रहन को आंशिक चंद्र ग्रहन भी कहा जाता है जब पृत्वी की छाया चंद्रमा के कुछ भाग पर पड़ती है तो इसे खंडग्रास यानी आंशिक चंद्र ग्रहन कहते हैं इस ग्रहन में धार्मिक महत्व होता है, इसलिए इसका सूतक मान्य होता है आईए अब जानते हैं चंद्र ग्रहन किस समय लगेगा भारत में चंद्र ग्रहन 29 अक्टूबर 2023 को देर रात 1 बचकर 6 मिनट पर शुरू होगा और देर रात 2 बचकर 22 मिनट पर खत्म होगा चंद्र ग्रहन में सूतक काल 9 घंटे पहले शुरू हो जाता है ऐसे में शरत पूर्णिमा के दिन से यानि 28 अक्टूबर 2023 को दो पहर 2 बचकर 52 मिनट से सूतक शुरू होगा जो ग्रहन समापती पर ही खत्म होगा चंद्र ग्रहन में गर्भवती स्त्रिया को क्या काम नहीं करने चाहिए चंद्र ग्रहन काल में चंद्रमा की किरने दूशित हो जाती है ऐसे में गर्भवती स्त्रियों को इस दिन भूल कर भी घर से बाहर नहीं निकलना चाहिए इससे बच्चे को हानी हो सकती है प्रेगनेंट लेडी चंदर ग्रहन के समय चांद को न देखें, इसका दुश्प्रभाव मा के साथ बच्चे पर भी पड़ता है गर्भवती महिलाओं को चंदर ग्रहन के दौरान नुकीली वस्तु जैसे सुई, चाकू, कैंची से दूर रहना चाहिए मान्यता के मुताबिक ग्रहन के समय नकारात्मक शक्तियां हावी होने लगती है ऐसे में गर्भवती स्त्रियों को ग्रहन काल में हनुमान चालीसा, विश्नु सहस्त्रनाम, आदित्य हृदै स्त्रोत, विश्नु हस्ताक्षरी मंत्र और पंचाक्षरी मंत्र का जब करना चाहिए अगर जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करे और चैनल को सब्सक्राइब करके बैल नोटिफिकेशन को आल पर सेट कर ले वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद